हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे। Class-12th Physics NCERT में चैप्टर 4 चल रहा है बच्चों, जिस चैप्टर का नाम है गतिमान आवेश और चुंबकत्व। और आज हम बात करने वाले हैं शंट या पार्श्वमापी के बारे में। काफी इंपॉर्टेंट है बच्चों बोर्ड एग्जाम के लिए, आप सभी लोग तैयार कर लेना। किसी भी स्टेट बोर्ड से आप सभी के लिए हेल्पफुल है। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों। शंट है क्या? सबसे पहले इसकी परिभाषा एक नंबर में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। शंट होता क्या है बच्चों? अल्प प्रतिरोध का एक तार होता है जिसे धारामापी के कुंडली की सुरक्षा के लिए उसके साथ सदैव समांतर क्रम में जोड़ दिया जाता है। तो शंट है क्या? केवल और केवल एक प्रतिरोध है, एक चालक तार है, जो क्या करता है कि धारामापी को क्षति होने से बचाता है। जैसे माना कि जैसे किसी उपकरण में धारामापी जुड़ा हुआ है, अचानक एकाएक तेजी से करंट आया, धारा का मान मतलब धारा की प्रबलता ज्यादा है, तो फिर जो आपका गैल्वेनोमीटर होगा, जो धारामापी होगा, हो सकता है वो खराब हो जाए। तो इस स्थिति से बचाने के लिए, धारामापी को बचाने के लिए, गैल्वेनोमीटर को बचाने के लिए हम शंट का प्रयोग करते हैं, जो कि ये क्या है, एक चालक तार है। जैसे यहाँ पे ये धारामापी कैपिटल जी दिख रहा है, इसके समांतर क्रम में एक छोटा सा अल्प प्रतिरोध का चालक तार जोड़ देते हैं, जिससे कुछ मात्रा में धारा जो है शंट से होकर प्रवाहित हो जाता है। हालांकि जितना हमने धारा प्रवाहित किया अंतिम में उतना ही धारा मिल जाता है। इस, इसका प्रतिरोध बहुत ही कम होता है, अल्प प्रतिरोध होता है। आप पूरा का पूरा धारा नहीं बह जाएगा, नहीं तो फिर गैल्वेनोमीटर मापेगा क्या। जब मान लीजिए अचानक तेजी से धारा आई, क्षमता से बाहर गैल्वेनोमीटर के, तो थोड़ा सा धारा इधर से चला गया, अल्प प्रतिरोध का। आप जानते हैं कि जब परिपथ को हम समांतर क्रम में जोड़ते हैं तो धारा बढ़ जाता है, और जब मान लीजिए परिपथ में हम श्रेणी क्रम में कोई चीज जोड़ते हैं तो धारा नहीं बढ़ता, एक ही दिशा में चलती है। जैसे बच्चों आप लोगों को एक सादा एग्जाम्पल बता दूं कि नदी में कहीं भी कोई व्यक्ति नहाए, हर जगह पानी समान रहेगा, लेकिन वही नदी दो भागों में बढ़ जाए तो फिर दो जगह आप नहाओगे तो पानी अलग-अलग मिलेगा। सही है कि नहीं? सादा एग्जाम्पल है, बहुत ही सिंपल है कि भाई नदी में आप पांच जगह नहाओ ना, हर जगह पानी समान रहेगा। पांच जगह पांच व्यक्ति हैं उसी नदी में नहा रहे हैं तो सभी को बराबर पानी मिलेगा, भले चाहे वो नहाए जितना भी नहाए। लेकिन वही नदी दो भागों में डिवाइड हो जाए और फिर अलग-अलग व्यक्ति अलग-अलग जगह रहे तो दोनों जगह पानी का मान अलग हो जाएगा। ऐसे ही बच्चों जब समांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो समांतर क्रम में धारा बढ़ जाता है। अब यहाँ पे जो आपका गैल्वेनोमीटर है, धारा मापी है, इसके साथ जो शंट हमने जोड़ा है ये समांतर क्रम में जोड़े हैं, तो इसलिए धारा बह गया। लेकिन जब हम समांतर क्रम में कोई चीज जोड़ते हैं, जैसे मान लीजिए कई प्रतिरोध हैं, समांतर क्रम में जोड़ते हैं, तो उनके बीच विभवांतर जो होता है समान होता है। क्योंकि बच्चों हमें लास्ट में इसके शंट का जो आपका मान है मुख्य रूप से प्रतिरोध है, इसका प्रतिरोध निकालना पड़ेगा। शंट का प्रतिरोध कितना होता है इसको हमको लास्ट में सिद्ध करना पड़ेगा कि भाई टोटल शंट का प्रतिरोध, हालाँकि शंट का प्रतिरोध बहुत कम होता है, उसके बारे में हम लास्ट में निकालकर प्रूव करेंगे। तो इसको हम लेकर चलेंगे कि ये जो शंट है वो धारामापी के साथ समांतर क्रम में जुड़ा है, तो समांतर क्रम में जब जुड़ा रहता है तो धारामापी के सिरों के बीच विभवांतर और शंट के सिरों के बीच का विभवांतर जो है समान होगा। ये कारण है बच्चों क्योंकि ये समांतर क्रम में जुड़ा है। तो परिभाषा भी क्लियर हो गया है कि हमारे पास शंट अल्प प्रतिरोध का एक चालक तार है जिसे धारामापी की कुंडली की सुरक्षा के लिए उसके सदैव समांतर क्रम में जोड़ दिया जाता है। माना मान के चलेंगे कि कुंडली का जो प्रतिरोध है कैपिटल जी है और बच्चों शंट का जो प्रतिरोध है वो एस है। और जब हम आई धारा प्रवाहित करते हैं तो जो आपका आई जी धारा है ये धारा मापी से होकर बहता है और I S जो धारा है वो शंट में से होकर प्रवाहित होता है। ये हमने माना ले लिया, ठीक है। एक शॉर्टकट में छोटा सा चित्र है बच्चों कि हम मुख्य धारा आई है, जैसे ही धारा मापी में प्रवाहित करते हैं तो ये दो भागों में धारा बटेगा, कुछ मात्रा में प्रतिरोध ये आपका एस है जो शंट है इसमें से होकर धारा बह रही है और कुछ मात्रा में आईजी से होकर, तो धारा मापी का धारा आईजी हो जाएगा और बच्चों ये जो शंट का जो आपका धारा है वो IS हो जाएगा। अब चूँकि शंट जो है कुंडली के साथ समांतर क्रम में जुड़ा है तो हम कह सकते हैं कि धारामापी के सिरों के बीच विभवांतर और शंट के सिरों के बीच विभवांतर समान होगा। अब इसमें एक चीज और आप समझो कि भाई यहाँ पे जो हम बता रहे हैं कि इनके सिरों के बीच विभवांतर होगा समान, तो विभवांतर का फार्मूला कैसे निकालेंगे, तो ओम के नियम से बराबर यहाँ पर V बराबर क्या होता है I R. तो बच्चों यदि हम बात करें धारा मापी के लिए कितना हो जाएगा आई जी और उसका प्रतिरोध कैपिटल जी, चूँकि बराबर हो जाएगा शंट के सिरों के बीच विभवांतर, विभवांतर समान है तो शंट का विभवांतर कितना हो जाएगा, धारा आपका I S और प्रतिरोध है कैपिटल एस, ठीक है। ये किस नियम से आ गया, ओम के नियम से। तो आगे आपको लिखना है कि धारामापी की कुंडली शंट समांतर क्रम में जुड़े हैं, इसलिए धारामापी के सिरों के बीच जो विभवांतर है वो शंट के सिरों के बीच के विभवांतर के बराबर होगा। अब धारामापी में जो धारा बह रही वो आई जी बह रही है और उसका प्रतिरोध कैपिटल जी है, बराबर में शंट के सिरों के बीच जो धारा बह रही है बच्चों वो आपका है I S है ना, और इंटू एस हो गया। अब यदि हम पक्षांतर करेंगे, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, तो हम यहां पर I S बटे आई जी कर दें, I S बटे आई जी, ठीक। I S मतलब आई जी को इधर ले गए हैं तो एस इधर आएगा तो हो जाएगा जी बटा एस। आप कंफ्यूज मत होना कि सर होना तो ऐसा चाहिए, आप उल्टा कर दिए, आपको तो इसको इधर ले गए हैं तो ऐसा होना चाहिए था कि जी एस इधर आएगा तो एस ऐसा होगा, है ना, या कि फिर आई जी इधर जाएगा तो ऐसा होना चाहिए। तो भाई है तो बराबर ना, हम आगे पीछे कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे ये जी है तो आपका ये जी हो जाएगा, तो आगे पीछे हम इसको चाहे इस साइड लिखे चाहे इस साइड लिखे, वही चीज है। अब दोनों पक्षों में एक जोड़ने पर, दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में एक जोड़ने पर, एक जोड़ने पर जब एक जोड़ेंगे बच्चों तो कितना आ जाएगा देखिएगा, हम इसी पे जोड़ेंगे, मतलब आपका जो I S बटे आई जी है इसी में हम एक जोड़ेंगे, इधर भी जोड़ देते हैं तो जी बटा एस प्लस वन। बाकी योगानुपात तो सबको पता है, इसमें ज्यादा कुछ परेशान होने की जरूरत है नहीं। कैसे होता है इसका, इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा I S plus I जी, ये कुल धारा है, और नीचे आपका हो जाएगा आई जी। क्या हो जाएगा बच्चों, आई जी बराबर में इसको इधर ले जाएंगे तो कुल प्रतिरोध हो जाएगा G plus S upon S, G plus S upon S. अब चूंकि ये जो आई जी और I S है, इन दोनों का जो योग है वो मुख्य धारा के बराबर, भाई कुल धारा के बराबर होगा, क्योंकि भाई ये कुल धारा है कि नहीं है, परिपथ में जो बहने वाली धारा कुल होगी। तो चूंकि यहां पर हम आपसे कह सकते हैं कि चूंकि परिपथ में, चूंकि परिपथ में, परिपथ में बहने वाली, बहने वाली कुल धारा, परिपथ में बहने वाली कुल धारा, कुल धारा कितनी है बच्चों, कुल धारा कितनी है, दोनों का योग है, मतलब आपका I G plus I S है, ये बराबर है आई की, कुल धारा है ना आई के बराबर, इसलिए यहां पे हम रख सकते हैं आई, तो इसलिए आपका हो जाएगा आई बटे आई जी, और इधर आपका रहेगा बच्चों capital G plus capital S upon S. इसको हम एक समीकरण दे सकते हैं। यहां तक किसी को कोई दिक्कत तो है नहीं। अब मैं मान के चलूं कि भाई जैसे मुख्य धारा आई है उसका कितना भाग धारा मापी में से बहता है, तो मैं मान के चलता हूं कि जो धारा मापी में जो धारा बहता है वो मुख्य धारा का एनवा भाग बहता है। तो यहां पर आप लिखें कि यदि मुख्य धारा का एनवा भाग धारा मापी में से, मतलब जो धारा मापी में धारा बह रहा है वो मुख्य धारा का एनवा भाग बह रहा हो, एनवा भाग बच्चों, एनवा भाग की बात कर रहे हैं, मुख्य धारा का एनवा भाग बह रहा हो, तब मैं आपसे कह दूं कि आई जी बटे आई बराबर कितना होगा, वो हो जाएगा एक बटे एन। लेकिन यहां पर आई जी बटा यहां पर तो है नहीं, तो मुझे क्या करना पड़ेगा बच्चों कि यहां पे इसको ऐसा रूपांतरण कर सकता हूं कि यहां पे यदि मैं कह दूं कि आई बटे आई जी बराबर क्या हो जाएगा, ये कितना होगा बच्चों, पक्षांतर हो जाएगा। भाई आई बटा आई जी है ना, तो इसके बराबर मैं वैल्यू निकालूंगा तो पक्षांतर हो जाए एन के बराबर हो जाए। समीकरण एक से, समीकरण एक से, समीकरण एक से आई बटा आई जी का मान कितना है तो एन, एन बराबर हो जाएगा आपका G plus S upon S.
ठीक है, G plus S upon S, पक्षांतर करेंगे बच्चों तो ये हो जाएगा एन एस बराबर जी प्लस एस, पक्षांतर एस को इधर ले आए तो एन एस माइनस एस बराबर जी, तो एस आपका कॉमन आ जाएगा तो N minus one equal G, तो एस बराबर हो जाएगा capital G upon N minus one. ये आ गया बच्चों आपका सिंपल तरीके से, यानी शंट का जो प्रतिरोध है, शंट का जो प्रतिरोध है वो किसके प्रतिरोध के, धारा मापी के प्रतिरोध के एन माइनस वन भाग है, एन माइनस वन भाग है। लास्ट में आप लोगों को लिखना है कि यदि हम मुख्य धारा का एनवे भाग को धारा मापी में से प्रवाहित करना चाहते हैं तो शंट के प्रतिरोध को धारा मापी के प्रतिरोध का एन माइनस वन भाग होना चाहिए। ये लास्ट में इससे यही प्रूफ होता है कि एन धारा जी से में से जा रहा है, मतलब भाई मुख्य धारा का एनवा भाग जी में से जा रहा है, तो फिर शंट का प्रतिरोध कितना होना चाहिए, धारा के प्रतिरोध का, जो धारा का प्रतिरोध है जी है ना, उसका बच्चों एन माइनस वन भाग होना चाहिए, मतलब धारा मापी के प्रतिरोध जी के एन माइनस वन भाग होना चाहिए कि एन भाग धारा का एन भाग यदि किसमें से जा रहा है, धारा का एन भाग धारा मापी से जा रहा है, तो फिर शंट का प्रतिरोध धारा मापी के प्रतिरोध के एन माइनस वन भाग होना चाहिए। तो ये सिद्धांत हो गया बच्चों, यही शंट का सिद्धांत है। आप लोग क्रम से स्टेप बाय स्टेप किए होंगे तो आसानी से बन जाएगा, और जो स्टेप बाय स्टेप नहीं करेगा तो दिक्कत हो जाएगी। अब इसमें थोड़ा सा इसका कभी-कभी लाभ भी पूछ देता है, शंट से हानि पूछ देता है, उपयोग भी पूछ देता है, तो थोड़ा सा इसको आप लोग देख लीजिए। सबसे पहले शंट से लाभ देख लीजिए कि धारा मापी के साथ शंट लगाने पर धारा मापी का परिणामी प्रतिरोध कम हो जाता है, अतः धारा मापी को परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ने पर परिपथ में बहने वाली धारा के मान में कोई उल्लेखनीय परिवर्तन नहीं होता। कहने का मतलब कि धारा मापी के साथ शंट जोड़ते हैं तो ऐसा नहीं है कि भाई उसमें धारा के मान ही कम हो जाए, ऐसा नहीं होता है। क्यों? क्योंकि धारा मापी को परिपथ में श्रेणी क्रम जोड़ते हैं तो जितना धारा आता है उतना धारा मिल जाता है। ओके, दूसरा चीज है कि शंट लगाने से बहुत ही कम धारा मापी में से होकर प्रवाहित होता है, यानी शंट लगाने से कम धारा मापी में से होकर प्रवाहित होता है, अतः कुंडली में जलने या संकेतन की क्षतिग्रस्त होने की संभावना रहती नहीं रहती। कहने का तात्पर्य होता है कि कम मात्रा में धारा जब बहती है तो कुंडली जल्दी से जलता नहीं है। तीसरा है शंट को बदलकर धारा, धारा मापी के परास को बढ़ा सकते हैं। शंट को बदलकर जैसे कम प्रतिरोध है अधिक प्रतिरोध का बना सकती है, या उससे और कम प्रतिरोध का चालक तार लगा सकते हैं, ये चीज है। शंट से हानि क्या है कि शंट के उपयोग करने से धारा मापी की सुग्राहिता कम हो जाती है। यदि किसी विद्युत परिपथ में अपेक्षित की स्थिति ज्ञात की जा रही हो तो अपेक्षित, अ, सॉरी अवक्षेप है बच्चों, है ना, अभिक्षेप की स्थिति ज्ञात की जा रही हो तो अवक्षेप की स्थिति के करीब शंट को निकाल लेना चाहिए। कहने का मतलब सही स्थिति का मान निकालते हैं तो शंट जो है उतना सही परिमाण नहीं दे पाता है, इस कारण से ये शंट का हानि है बच्चों। शंट के उपयोग क्या होते हैं यहाँ पर देख लीजिए। शंट से प्रबल धारा से सुरक्षा के लिए शंट का उपयोग करते हैं। धारा मापी को अमीटर में रूपांतरण करने के लिए करते हैं, अमीटर के परास को बढ़ाने के लिए, ठीक है, ये परास है बच्चों, परास को बढ़ाने के लिए हम शंट का प्रयोग करते हैं। तो ये तीन उपयोग भी हैं, तो इनका यूज कभी-कभी क्वेश्चन पूछ दिया जाता है, इसलिए मैं सोचा प्रोवाइड कर देता हूँ। शंट से लाभ हो गया, शंट से हानि हो गया और शंट का उपयोग हो गया। बाकी आप लोग समझदार हैं, है ना, जो मेन सिद्धांत है वो मैंने करा ही दिया। मेन तो सिद्धांत है बच्चों, ये उपयोग लाभ हानि ये तो आपको थोड़ा माइंड में एक बार दो बार रिपीट करोगे तो आसानी से बन जाएगा, ज़्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं रहती है। मेन रहता है थ्योरम, जो थ्योरम समझाने वाला चीज़ है वो मैंने समझा दिया है। और हमेशा कहता हूं बच्चों की एक प्रॉपर नोट्स की जरूरत होती है पढ़ने के लिए, तो आप लोग नोट्स जरूर बनाएं। यदि नहीं बना पा रहे हैं तो नोट्स ले लें, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, ये मेरा पर्सनल नंबर है, nine six eight five two nine nine one four nine. इस नंबर पर आप कांटेक्ट करें बच्चों, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर, और नोट्स ले लें, प्रॉपर रूप से तैयारी करें। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।